हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आप सब कैसे हैं? आप सबको नए साल की बहुत बहुत मुबारक हो। और देखिए, ठंडी के मौसम है, इसमें चटपटा खाने को हर किसी को दिल करता है। और बेसन के पकौड़े तो हर कोई बनाता है, कुछ अलग और डिफरेंट भी ट्राई करना चाहिए, झटपट से बन बन जाने वाली। और देखिए, मैंने न दाल भिगोया है और न चावल, और झटपट से इतना अच्छा और और tasty और क्रंची और करारी बनाया है ना पकौड़े, टिक्की, इतना खाएँगे तो मज़ा ही आ जाएगा। एक बार ज़रूर आप लोग इस रेसिपी को फॉलो कीजिए और ट्राई कीजिए और बनाइए ठंडी के मौसम में गरम गरम टिक्की और सर्व कीजिए अपने परिवार के साथ, खाइए चटपटा और हेल्दी रहिए, खुश रहिए। और ये देखिए, ये हमने नॉर्मल चावल है ये, और एक कटोरी लिए बड़े कटोरी से, और उससे थोड़ा सा कम चने के दाल और उससे थोड़ा सा कम हमने ये मूंग दाल लिया, और तीनों को एक में मिक्स करके एक पैन में इन इन सबको एक साथ रोस्ट करना है, यानी भूनना है इनको। और क्या करना है ना कि अगर आ, ये एकदम ब्राउन भून जाए, एकदम मीडियम गैस रखना है, एकदम स्लो, क्योंकि हाई में रखने से हमारा जल जाएगा। और मीडियम देखिए कितनी अच्छा ब्राउन भुन गया है और अब वो गर्म है, उसको ठंडा होने दीजिए। तब तक हम ये दो बड़े साइज आलू को कद्दूकस करके और वाश करके छन्नी में छान के रखे हैं और उसको ठंडा हो रहा है तब तक हम ठंडा हो गया, दो से तीन मिनट में ठंडा हो जाता है अच्छे से। थोड़ी सी मैंने हाथ सहने लायक ही डालिएगा, एकदम से ठंडा भी नहीं। और सब एक साथ आप मिक्सी जार में डाल के और एकदम से फाइन पाउडर कर लीजिएगा इसको, क्योंकि फाइन पाउडर होने के बाद ही मिक्स होता है अच्छे से। और ये देखिए थोड़ा सा चावल का दरदरा रहता है पर खाने में बहुत tasty लगता है। और ये देखिए हम एक बर्तन में डाल दिए पीस के, और उसमें जो हमने आलू को कद्दूकस कर करके रखा था ना, वो डाल दिया। और ये एक बड़ा साइज प्याज है, दो है, आप जितना अगर प्याज ज़्यादा खाते हैं तो दो तीन ले लीजिए। और ये थोड़ा तीखा के अनुसार आप हरी मिर्च खाते हो तो डालिए, नहीं तो स्किप कीजिए। और ये स्वाद अनुसार नमक, और इसमें हम एक बड़ा चम्मच जीरा और थोड़ी सी काली मिर्च डाले हैं। और ये है जीरा पाउडर एक चम्मच, छोटा चम्मच, दो चम्मच हमने लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर एक चम्मच, और थोड़ी सी हम इसमें चटपटा के लिए थोड़ी सी चाट मसाला डाले हैं एक छोटा चम्मच से। और सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। जो आलू का मॉइस्चर है ना, पहले उसी को मिक्स करेंगे, डायरेक्ट पानी नहीं डालेंगे। थोड़ी सी पानी इसमें डलती है, ज़्यादा नहीं, क्योंकि इसको गीला नहीं करते हैं ज़्यादा, आटे की तरह रहता है। और इसको अच्छे से एक टिक्की बनाते हैं बढ़िया से। और पहले इसको एक साथ अच्छे से आलू के मॉइस्चर के साथ ही हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे।
और जब अच्छे से मिक्स हो जाएगा, तब हम इसमें थोड़ी सी पानी डालेंगे, एकदम चम्मच से तीन चम्मच समझ लीजिए, क्योंकि इसको ज़्यादा हमको गीला नहीं करना है। और देखिए हमने ये थोड़ी सी पानी छिड़क के और बस इसको हम थोड़ी सी एकदम हाथ में मैंने ये लड्डू बन जाए उसके हिसाब से हम इसको ये करेंगे, मॉइस्चर करेंगे। और ये देखिए अच्छे से अभी हमारा टिक्की बनने के लिए रेडी हो गया है। अब हम एक एक अच्छे से मिक्स करने के बाद से एक एक लोई लेंगे और टिक्की बनाएँगे, आपको दिखाएँगे कैसे बना रहे हैं। आप लोग ज़रूर इसको ट्राई कीजिए, बनाइए। न चावल भिगोने का टेंशन है और न दाल और न पीसने को। ठंडी के मौसम में तो हर किसी को चटपटा खाने को मन करता है। और एक आप छोटा बड़ा जिस साइज़ से आप बनाना चाहते हैं एक लीजिए और आप ना एक हथेली पर रख के दूसरे हथेली से बस दबा दीजिए एक टिक्की। साइज़ आपको जो भी पसंद आए जिस टिक्की के हिसाब से या कुछ भी उस हिसाब से आप दीजिए इसको साइज़ और बनाइए। और देखिए आराम से मिक्स करके एक लड्डू पेड़ा और उसके बाद उसके हथेलियों से उंगलियों से दबाते हुए एक टिक्की बनाइए। और एक साथ आप छः सात टिक्की बना के रख लीजिए। और उसके बाद से आप गैस पे तेल भी रख लीजिए, मीडियम में करके उसको गर्म होने दीजिए। और गर्म होने के बाद से आप ये टिक्की को तलिएगा, तब तक हम आपको बना के दिखा रहे हैं। और ये देखिए हमने गैस पे तेल, आप इसमें तेल भी ज़्यादा नहीं लगता है, ऑयल फ्री वाले लोग भी बहुत अच्छे से खा लेते हैं, क्योंकि इसमें तेल ज़्यादा नहीं सोखता है। और उसमें हम तेल रख दिए हैं गर्म होने के लिए, और तेल गर्म हो रहा है तब तक हम एक साथ छः सात आठ टिक्की बना लेंगे। और उसके बाद ही हम तेल में डालेंगे, तब तक तेल हमारा गर्म हो रहा है। देखिए हमने बना लिया और उसके बाद से तेल गर्म हो गया है। और ज़्यादा मीडियम हाई ही होना चाहिए, ज़्यादा हाई नहीं, क्योंकि अच्छे से पकना चाहिए, एकदम क्रंची और करारी पकता है, एकदम रेस्टोरेंट जैसा। और आप इसको टमाटर सॉस के साथ या केचप के साथ या या आप कोई अपने मनपसंद चटनी के साथ बनाइए और खाइए, सर्व कीजिए। और इसको आराम से तलिए और एक तरफ से ये कोई चिपकता उपकता नहीं है, बढ़िया से एकदम तल जाता है। और एक तरफ से अच्छे से क्रंची करारी अगर ब्राउन कलर फ्राई हो गया है ना, तब आप दूसरे साइज़ पलट दीजिए। और उसके बाद से दूसरे साइज़ भी अच्छे से ये हो जाएगा, पक जाएगा। उसके बाद एक प्लेट में सर्व कीजिए और खाइए, अपने फैमिलियों के साथ इंजॉय कीजिए। हमने तो टमाटर सॉस के साथ रखा है और आप जिस मनपसंद चटनी के साथ रखिए या टमाटर सॉस के साथ खाइए, जिससे पसंद है, या ऐसे भी खाइए, बहुत ही tasty है। और एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और प्लीज़ आप लोग पूरा वीडियो देखिए, हमारे रेसिपी को फॉलो कीजिए और एक बार और आप लोगों को नए साल के बहुत बहुत मुबारक हो। आप लोगों को साल खुशियों से भरा रहे और हमारे को सपोर्ट कीजिए please. Thank you so much.